नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में हुई चुनाव क्विज 2024 की ऑनलाइन परीक्षा कैंसिल। रविवार को आयोजित की गई चुनाव क्विज 2024 की ऑनलाइन परीक्षा तकनीकी खामियों के कारण आई परेशानियों को लेकर कैंसिल कर दी गई है। अब 2 अक्टूबर को यह परीक्षा फिर से आयोजित की जाएगी। बता दें, शाम सात बजे उसी दिन रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय की ओर से इसका आयोजन किया गया था। झारखंड के लिए चुनाव क्विज 2024 की ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन स्थानीय मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय की ओर से 29 सितंबर को किया गया था। यह परीक्षा पंजीकृत प्रतिभागियों के लिए सुबह नौ से साढ़े नौ के बीच लॉगिन के साथ शुरू होनी थी, लेकिन तकनीकी खामियों के कारण कई प्रतिभागियों को लॉगिन में कठिनाई आई। इस कारण वे अपनी परीक्षा पूरी नहीं कर सके। हालांकि बाद में तकनीकी खामियां दूर कर ली गई, लेकिन तब तक कई प्रतिभागी अपनी परीक्षा पूरी करने से वंचित रह गए। बता दें, झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय ने चुनाव की 2024 की ऑनलाइन परीक्षा का फिर से आयोजन 2 अक्टूबर को कराने का निर्णय लिया है, ताकि सभी प्रतिभागियों को समान अवसर प्राप्त हो सके। चुनाव की 2024 की फिर से होने वाली परीक्षा के लिए लॉगिन 2 अक्टूबर को सुबह 10 से लेकर 11 बजे के बीच किया जाएगा। रांची में 30 सितंबर को सातवें राष्ट्रीय पोषण माह का समापन। राजधानी रांची के शौर्य सभागार में सोमवार को सातवें राष्ट्रीय पोषण माह 2024 का समापन समारोह आयोजित किया गया है। देश भर के 11,000 से अधिक सक्षम आंगनवाड़ी केंद्रों का वर्चुअल उद्घाटन भी किया जाएगा। बता दें, मौके पर झारखंड के राज्यपाल संतोष गंगवार, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी, झारखंड की मंत्री बेबी देवी, केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सचिव समेत झारखंड के पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। सातवें राष्ट्रीय पोषण माह 2024 के समापन समारोह में झारखंड सरकार द्वारा मिशन पोषण 2.0 के विभिन्न पहलुओं को प्रदर्शित करने वाली एक प्रदर्शनी की आयोजन की जाएगी। सक्षम आंगनवाड़ियों को बेहतर पोषण, प्रारंभिक बचपन की देखभाल एवं शिक्षा सुलभ कराने के उद्देश्य से मजबूत, उन्नत और पुनर्जीवित किया गया। सक्षम आंगनवाड़ी केंद्रों की खास विशेषताओं में एलईडी स्क्रीन, स्वच्छ पेयजल के लिए जल निस्पंदन प्रणाली, प्रारंभिक बचपन की देखभाल एवं शिक्षा के लिए समग्र और बाल पेंटिंग, विभिन्न खाद्य पौधों एवं जड़ी बूटियों को सुलभ कराने एवं पोषण के लड़ने के मिशन में मदद करने वाली पोषण वाटिका सहित उन्नत बुनियादी ढांचा शामिल है। Jssc CGL का परिणाम 10 से 15 अक्टूबर तक। झारखंड सीजीएल परीक्षा जिसका आयोजन 21 और 22 सितंबर को पूरे राज्य में किया गया था, वह इन दिनों काफ़ी विवादों में है। दरअसल कई छात्र यह आरोप लगा रहे हैं कि परीक्षा का पेपर लीक हुआ था, लेकिन अब आयोग की तरफ से इस बात की कोई पुष्टि नहीं है। इसी बीच 26 सितंबर को परीक्षा का आंसर की भी जारी कर दिया गया था और अब जल्द ही इस परीक्षा के परिणाम भी देखे जा सकते हैं।
बता दें कि बीते दिनों जेएसएससी की ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई थी, जिसमें आयोग के प्रमुख ने यह जानकारी दी थी कि ठीक अगले दिन आंसर की की जारी कर दी जाएगी और ऐसा ही हुआ। उन्होंने यह भी कहा था कि दो से तीन दिन के अंदर ओएमआर सीट की स्कैनिंग शुरू हो जाएगी और जल्द ही परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। इस हिसाब से कई लोगों के अंदाज लग रहे हैं कि jssc CGL परीक्षा के परिणाम 10 से 15 अक्टूबर के बीच जारी कर सकता है। गढ़वा में हाथियों ने महिला को कुचलकर मार डाला। गढ़वा जिले के रमकंडा थाना क्षेत्र के दुमुहुआ जंगल में रविवार सुबह जंगली हाथियों के झुंड ने एक बड़ी घटना को अंजाम दिया है। दरअसल जंगली हाथियों ने एक 50 वर्षीय महिला को कुचलकर मार डाला। मृत महिला की पहचान रिमिस मिंज के रूप में हुई है। वहीं उसके साथ मौजूद स्वर्गीय इरुस कुजूर की पत्नी दिलमानी टोपो भी घायल हो गई। जानकारी के मुताबिक रविवार की सुबह रिमिस मिंज अपनी साथी दिलमानी टोपो के साथ बैरिया जंगल की ओर गई थी। उसी वक्त जंगली हाथियों ने उन दोनों पर हमला कर दिया। दिलमानी टोपो ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई, हालांकि बचाव के दौरान वह भी घायल हो गई है। पुलिस पिकेट हटाने के विरोध में गिरिडीह में सड़क जाम। गिरिडीह जिले के देवरी प्रखंड में पुलिस पिकेट को बंद करने के फैसले के विरोध में ग्रामीणों ने रविवार सुबह डहुआ टांड चौकी सड़क को जाम कर दी। मामला भेलवा घाटी थाना क्षेत्र का है। जानकारी के मुताबिक रविवार को चौकी पिकेट को बंद करके जवान रवाना होने वाले थे। इसकी जानकारी होते हुए ग्रामीण पिकेट के पास पहुंचकर जवानों व पदाधिकारियों से नहीं जाने का आग्रह किया। इसके बाद सड़क को जाम कर दी। ग्रामीणों का कहना था कि नक्सल गतिविधि पर अंकुश लगाने के लिए सत्रह वर्ष पूर्व गिरिडीह के भेलवा घाटी थाना क्षेत्र में पुलिस पिकेट बनाकर जवान को तैनात किया गया था। पुलिस पिकेट बनने के बाद इस क्षेत्र में नक्सल गतिविधि पर अंकुश लगने के साथ साथ लोगों को सुरक्षित माहौल मिला, लेकिन पुलिस पिकेट हटाने के निर्णय से असुरक्षा का माहौल उत्पन्न हो जाएगा। चौकी से कुछ ही दूरी पर ही बिहार का जंगली इलाका शुरू होता है, जहां अब भी नक्सलियों का विचरण होता है। कांग्रेस की चुनावी अभियान का आगाज गांधी जयंती के दिन से। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस गांधी जयंती के दिन यानी 2 अक्टूबर से अपने औपचारिक चुनावी अभियान की शुरुआत करेगी। इसके लिए राज्य के नेताओं की चार टीम बनाई गई है, जो पहले चरण में उन क्षेत्रों में अभियान चलाएगी जहां पिछले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के उम्मीदवार थे। उसके बाद सीट बंटवारे के बाद दूसरे चरण में गठबंधन उम्मीदवारों के लिए अभियान चलाया जाएगा। वहीं विधानसभा स्तर पर हर गांव टोला में संवाद यात्रा निकालेगी। बता दें 15 अक्टूबर से जिला स्तर के नेता पंचायत में अभियान चलाएंगे। इसके माध्यम से सरकार की उपलब्धियां को जन जन तक पहुंचाया जाएगा। प्रदेश कांग्रेस कैंपेनिंग कमेटी के चेयरमैन सुबोध कांत सहाय ने प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान यह जानकारी दी है।
मुख्यमंत्री आज धनबाद को देंगे 178 करोड़ की सौगात। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren सोमवार को धनबाद आएंगे। वह बलियापुर हवाई पट्टी पर आयोजित Jharkhand स्किल कॉन्क्लेव 2024 में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे। इस दौरान सीएम धनबाद जिले को 178 करोड़ रुपए से अधिक की सौगात देंगे। वह एक सौ उनतीस करोड़ तीस लाख उनतीस हजार तिरसठ रुपए की 133 योजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। साथ ही अड़तालीस करोड़ इक्यासी लाख नब्बे हज़ार आठ सौ छत्तीस रुपये की चौरासी योजनाओं का उद्घाटन करेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री धनबाद नगर निगम की चौवालीस करोड़ से अधिक की तिरासी, ग्रामीण कार्य विभाग की बावन पॉइंट सात तीन करोड़ की बीस और पेयजल एवं स्वच्छता की तीन पॉइंट आठ पाँच करोड़ की दस, Jharkhand शिक्षा परियोजना की नौ पॉइंट नौ तीन करोड़ की आठ, कल्याण विभाग की एक पॉइंट दो नौ करोड़ की सात, भवन प्रमंडल की इक्यानवे लाख के तीन और पथ निर्माण विभाग की पाँच पॉइंट पाँच जीरो करोड़ की एक व J S B C L P I U की ग्यारह करोड़ की एक योजना का शिलान्यास करेंगे। Jharkhand के वकीलों को भी मिलेगा एयर एम्बुलेंस की सुविधा। Jharkhand अधिवक्ता कल्याण निधि न्यासी समिति की बैठक रविवार को Jharkhand हाईकोर्ट के महाधिवक्ता कार्यालय सभागार में हुई है। बैठक में राज्य के विभिन्न जिलों के जीपी, एजीपी समेत जिला स्तरीय ट्रस्टी समिति के अधिकारी शामिल हुए। इसमें मुख्य रूप से बीते दिनों में किए गए डेथ क्लेम से जुड़े दो करोड़ की राशि का चेक वितरण किया गया। यह राशि जिलों के ट्रस्टी मेंबर के पदाधिकारी को दी गई। पीएम मोदी 2 अक्टूबर को भाजपा की परिवर्तन यात्रा के समापन में होंगे शामिल। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand भाजपा की परिवर्तन यात्रा आशा और उम्मीद से ज़्यादा सफल रही है। इसकी शुरुआत 20 सितंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने संताल परगना प्रमंडल और गिरिडीह के Jharkhand धाम से की थी। अब तक राज्य के 24 जिलों, चौहत्तर विधानसभा, 202 प्रखंड की 4500 किलोमीटर की यात्रा तय की जा चुकी है। बाबूलाल रविवार को बीजेपी प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि परिवर्तन यात्रा का समापन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 अक्टूबर को हजारीबाग में करेंगे। बाबूलाल मरांडी ने कहा, भाजपा अपने उद्देश्य में सफल रही है। अब तक 16 से 17 लाख लोग इस यात्रा में शामिल हो चुके हैं। यह यात्रा बदलाव का आभास दे चुकी है। संताल परगना में घुसपैठ की पड़ताल करेगी fact finding committee. Jharkhand high court ने राज्य में सीमा पार से घुसपैठ के आरोपों और स्थानीय आबादी पर इसके प्रभाव की छानबीन करने के लिए केंद्रीय और राज्य अधिकारियों की एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का गठन का आदेश दिया है। यह कमेटी घुसपैठ के आरोपों और स्थानीय आबादी पर इसके प्रभाव पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद और अरुण कुमार राय की खंडपीठ ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया है। बता दें, याचिका में आरोप लगाया गया है कि बांग्लादेश से अप्रवासी संताल परगना क्षेत्र में अवैध तरीके से घुसपैठ कर रहे हैं।
रामगढ़ में नदी में नहाने गई तीन लड़कियाँ की मौत। Jharkhand के रामगढ़ जिले में बड़ा हादसा सामने आया है। रविवार को यहाँ 8 से 15 साल की तीन लड़कियों की नदी में नहाते समय डूबने से मौत हो गई है। यह घटना रामगढ़ टाउन थाना क्षेत्र में दामोदर नदी में घटी है। बता दें, काहू बेरा गाँव की रहने वाली तीनों लड़कियाँ नदी में नहाने गई थी। इस घटना में मृतक सभी लड़कियों की पहचान हो गई है। इस घटना की जानकारी देते हुए उप विभागीय पुलिस अधिकारी परमेश्वर प्रसाद ने बताया है कि उनमें से एक नदी में गहराई में चली गई और डूब गई। दो अन्य ने उसे बचाने का प्रयास किया और वे भी डूब गई। मृतकों की पहचान सिमरन कुमारी, छाया कुमारी और संध्या कुमारी के रूप में हुई है। स्थानीय ग्रामीणों की मदद से तीनों लड़कियों के शव दामोदर नदी से बाहर निकाल लिए गए हैं। Jharkhand में सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट उम्र बढ़ाने की तैयारी। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले Hemant Soren सरकार राज्य कर्मियों के हित में बड़ा फैसला ले सकती है। राज्य कर्मियों की सेवानिवृत्ति की उम्र 60 से बढ़ाकर बासठ साल कर सकती है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren के स्तर पर इस प्रस्ताव पर विशेष मंथन चल रहा है। सूत्रों की माने तो इस प्रस्ताव की स्वीकृति के लिए सरकार मंत्रिपरिषद की विशेष बैठक बुलाने पर भी विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो हेमंत सरकार राज्य गठन के बाद पहली सरकार होगी जो अपने पाँच साल के कार्यालय में राज्य कर्मियों के हित में दूसरा बड़ा फैसला लेगी। इससे पहले सरकार राज्य कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू कर चुकी है। अब इस संभावित फैसले से राज्य कर्मी दो साल और नौकरी का लाभ ले पाएँगे। जैप आईटी ने विकसित किए चार पोर्टल। मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा योजना की शुरुआत के लिए सोमवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता इस योजना के पोर्टल को लॉन्च करेंगे। कार्यक्रम में बतौर विशिष्ट अतिथि प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह उपस्थित रहेंगे। इसके साथ ही राज्य कर्मियों एवं सेवानिवृत्त कर्मियों को पाँच लाख तक के कैशलेस उपचार के लिए Jharkhand राज्य स्वास्थ्य बीमा योजना की भी शुरुआत की जाएगी। इसके लिए Jharkhand स्टेट आरोग्य सोसाइटी एवं इंश्योरेंस कंपनी टाटा एआईजी के बीच एमओयू किया जाएगा। कार्यक्रम का आयोजन आईपीएच सभागार नामकुम में दोपहर एक बजे से किया गया है। बता दें कि मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के संचालन को लेकर जैप आईटी द्वारा आईटी पोर्टल विकसित किए गए हैं। इस मुख्य पोर्टल में चार पोर्टल विकसित किए गए हैं, जिसके माध्यम से योजना का लाभ प्रदान किया जाएगा। इसमें landing portal, card generation portal एवं अस्पताल सूचीबद्धता पोर्टल और रोगी एडमिशन, डिस्चार्ज और दवा प्रसंस्करण पोर्टल शामिल है। पोषण माह समापन समारोह में ग्यारह हजार सक्षम आंगनबाड़ी का होगा उद्घाटन। पोषण माह अभियान के रांची में समापन समारोह के दौरान सोमवार को ग्यारह हजार से अधिक सक्षम आंगनबाड़ी केंद्रों का ऑनलाइन उद्घाटन किया जाएगा। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने कहा है कि सक्षम आंगनबाड़ियों को बेहतर पोषण और प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा के लिए मजबूत, उन्नत और पुनर्जीवित किया गया है। इस कार्यक्रम में महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी, Jharkhand के राज्यपाल संतोष गंगवार, राज्य की महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा मंत्री बेबी देवी, तथा रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ शामिल होंगे। बता दें, सातवां राष्ट्रीय पोषण माह बेहतर प्रशासन के लिए प्रौद्योगिकी के उपयोग के साथ साथ एनीमिया, विकास संबंधी निगरानी, पूरक आहार और पोषण भी पढ़ाई भी पर केंद्रित रहा है। निष्पक्ष व शांतिपूर्ण मतदान के लिए प्रशिक्षित हुए अधिकारी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के निर्देश पर राज्य के सभी इक्यासी विधानसभा क्षेत्र के निर्वाचन से संबंधित पदाधिकारियों का बैचवार दो दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का उनके कार्यालय स्थित प्रशिक्षण कक्ष में आयोजन किया गया। 26 सितंबर से आयोजित प्रशिक्षण सह रिवीजन कार्यक्रम का 29 सितंबर को समापन किया गया। इस सत्र में प्रशिक्षण प्रकोष्ठ के nodal L L M D, D L M T, उप निर्वाचन पदाधिकारी और एल एल एम टी को राष्ट्रीय स्तर व जिला स्तरीय प्रशिक्षकों द्वारा निर्वाचन संबंधित विभिन्न विषयों पर प्रशिक्षण प्रदान किया गया। प्रशिक्षण सत्र में पदाधिकारियों को बताया गया है कि निर्वाचन के उनके पहले के अनुभव और आयोग द्वारा समय समय पर जो प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं, उसका एकमात्र उद्देश्य है कि निर्वाचन प्रक्रिया सहज बनाते हुए स्वच्छ, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान कराया जा सके। सरकार ने युवाओं को बेरोजगारी के दलदल में धकेला सुदेश महतो। सरकार ने चुनाव से पहले युवाओं से कई लोक लुभावने वादे किए थे। पाँच लाख नौकरी और बेरोजगारी भत्ता देने का वादा करने वाली सरकार ने युवाओं को बेरोजगारी के दलदल में धकेलने का काम किया है। युवा आज पेपर लीक, परीक्षा परिणाम और नियुक्ति पत्र जैसी मामलों को लेकर सड़कों पर हैं। युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ करने वाली सरकार को सत्ता में रहने का कोई हक नहीं। उक्त बातें आजसू पार्टी अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने उनके कांके रोड स्थित आवासीय कार्यालय में रविवार को आयोजित युवा आजसू के मिलन समारोह में कही है। इस दौरान आशीष कुमार चौरसिया के नेतृत्व में वार्ड छियालीस के जितेंद्र शर्मा, रविशंकर सिंह भी उपस्थित थे। बता दें, सुदेश ने कहा है कि युवा आजसू शुरुआत से ही युवाओं से जुड़े सभी प्रकार के मुद्दों को मुखरता से उठाती आई है। हक और अधिकार से वंचित राज्य के युवाओं की सशक्त आवाज बन चुका है युवा आजसू। युवाओं का बढ़ता विश्वास हमारी सबसे बड़ी ताकत है। परिवर्तन यात्रा की सफलता से बाबूलाल गदगद। भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन यात्रा करीब 4500 किलोमीटर का सफर तय कर चुकी है। पलामू और उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में यात्रा का समापन हो गया है। 16 से 17 लाख लोग इस यात्रा में शामिल हुए हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने रविवार को प्रेस वार्ता में कहा है कि 24 जिलों के चौहत्तर विधानसभा में अब तक इस यात्रा का लोगों ने स्वागत किया। राज्य की जनता Hemant Soren सरकार को बदलना चाह रही है। परिवर्तन यात्रा में जिस तरह से लोगों का उत्साह दिख रहा है, उससे सरकार की विदाई तय है। उन्होंने कहा है कि 2 अक्टूबर को हजारीबाग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यात्रा का समापन करेंगे। इस दौरान वे एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। मरांडी ने कहा है कि जिस तरह से बारिश में भीगते हुए लोगों ने इस यात्रा से अपने को जोड़ा है, उसके लिए भाजपा उन्हें धन्यवाद देती है।
Jharkhand की सियासत में वापसी करेंगे रघुवर दास। 2014 के विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद लगातार पाँच साल झारखंड के मुख्यमंत्री रहे रघुवर दास आगामी विधानसभा चुनाव से चुनावी राजनीति से दूर रहेंगे। उड़ीसा का राज्यपाल होने के नाते वे सक्रिय रूप से राजनीतिक गतिविधियों में भाग नहीं ले सकते। इसका नुकसान भाजपा को उठाना पड़ सकता है। बता दें, रघुवर दास की सक्रियता नहीं होने से उनके समर्थकों में घोर निराशा भी है। इसी वजह से उन पर राज्य की सक्रिय राजनीति में वापसी का भी काफ़ी दबाव है। बता दें, राज्य से उनके समर्थक बड़ी संख्या में इन दिनों उनसे मुलाकात के लिए भुवनेश्वर स्थित राजभवन का भी रुख कर रहे हैं। अंदरूनी बातचीत में रघुवर दास सबकी भावनाओं से अवगत होते हैं। हांडी चढ़ी नहीं और पतल देकर बैठा दिया, जेएमएम ने बीजेपी पर कसा तंज। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा जेएमएम ने रविवार को एक बार फिर भाजपा को आरोपों के घेरे में लिया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि उनके पास उकसाने के अलावा कोई मुद्दा नहीं है। बगैर नाम लिए उन्होंने असम के सीएम और भाजपा के चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा को विस्थापित नेता करार देते हुए कहा है कि ये राज्य में सरकार बनने के बाद इक्कीस सौ रुपये देने की बात कर रहे हैं। कहते फिर रहे हैं कि बारी बारी से चार चरणों में चुनाव घोषणा पत्र जारी होगी। उन्होंने कहा है कि मैंने अपने राजनीतिक जीवन में उन्होंने चरणवार कभी घोषणा पत्र जारी होते नहीं देखा। भाजपा यही काम करने जा रही है। जेई नियुक्ति मामले में तेरह सीट आरक्षित रखने का निर्देश। वर्ष 2023 में जूनियर इंजीनियर नियुक्ति मामले में Jharkhand हाई कोर्ट ने प्रार्थियों के लिए तेरह सीट रिजर्व रखने का निर्देश Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को दिया है। कोर्ट ने जेएसएससी को दो सप्ताह में जवाब भी दाखिल करने का निर्देश दिया। बता दें, राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में जूनियर इंजीनियर के बारह सौ अड़सठ पदों पर नियुक्ति को लेकर जेएसएससी ने विज्ञापन संख्या चार बाई दो हज़ार तेईस निकाला था। परीक्षा नियमावली के तहत अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों को ही दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाया जाना है। इसी के तहत अन्य सफल अभ्यर्थियों के साथ साथ प्रार्थियों को भी दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाया गया था, लेकिन बाद में प्रार्थियों के रिजल्ट को बिना कारण बताते हुए लंबित रखा गया है। इसके बाद जेएसएससी ने प्रार्थियों की जगह दूसरे अन्य प्रार्थियों को दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाया, जिसे लेकर प्रार्थी नीतीश कुमार एवं अन्य हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। Jharkhand की सियासत में चिराग पासवान की एंट्री। Jharkhand के युवा हताश हैं, रोजगार, शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए बाहर जाना पड़ रहा है। Jharkhand की अस्मिता के लिए यह लड़ाई है। इस विधानसभा में पाँच साल के लिए ऐसी सरकार को चुने जो विकसित Jharkhand बनाने के लिए काम करे। यह बातें लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के केंद्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने कही है। चिराग पासवान जन आक्रोश रैली के तहत धनबाद के कोयला नगर के नेहरू परिसर में सभा को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में पिछले पाँच साल की सरकार ने सात पीढ़ी के लिए भ्रष्टाचार करके लूट कर लिया है। चिराग पासवान ने कहा है कि मेरे पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान हमेशा गरीब पिछड़े के लिए आवाज उठाते रहे हैं।
साहेबगंज में मलेरिया से हाहाकार। साहेबगंज में मलेरिया से हाहाकार मचा हुआ है। इस माह में अब तक इसके महज 228 मरीज मिल चुके हैं। इनमें से सबसे अधिक छिहत्तर मरीज बोरियो के दपानी गांव में मिले हैं। इस साल अब तक कुल 322 मरीज मिल चुके हैं। इससे स्वास्थ्य विभाग की चिंता बढ़ गई है। इससे निपटने की तैयारियों में विभाग जुटा हुआ है। हालांकि इस पर काबू पाने में विभाग सफल नहीं हो पा रहा। लगातार मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। विगत कई साल से मलेरिया नियंत्रण में था, लेकिन अचानक से इसमें वृद्धि हो गई। बता दें, साहेबगंज से पूर्व पड़ोसी जिले गोड्डा के सुंदर पहाड़ी में बड़ी संख्या में इसके मरीज भी मिले हैं। आदिवासी मूलवासी को उनके हक व अधिकार से वंचित करने की षड्यंत्र नहीं चलेगी। जेबी के एस एस जे एल के एम ने रविवार को पूर्वी सिंहभूम जिला अध्यक्ष किशोरी हांसदा व महासचिव दिनेश महतो के नेतृत्व में बारीडीह गोल चक्कर से गोलमुरी एग्रीको मैदान तक Jharkhand स्वाभिमान यात्रा निकाली गई। इसमें करीब पाँच हजार की संख्या में पार्टी के कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जयराम महतो जिंदाबाद, जेबी के एस एस जे एल के एम जिंदाबाद, आदिवासी मूलवासी एकता जिंदाबाद, कैसे लिया Jharkhand लड़कर लिया Jharkhand सरीखे नारे लगा रहे थे। Jharkhand स्वाभिमान यात्रा में शामिल लोगों का जोश देखने बन रहा था। वे नाचते गाते व नारेबाजी करते हुए बारीडीह गोल चक्कर से एग्रीको गोल चक्कर तक पहुंचे। बता दें, Jharkhand स्वाभिमान यात्रा एग्रीको मैदान पहुंचने के बाद एक जनसभा में तब्दील हो गई। लातेहार रोजगार मेले में तिरानवे अभ्यर्थियों का चयन। लातेहार जिला खेल स्टेडियम के समीप श्रम नियोजन प्रशिक्षण व कौशल विकास के तहत जिला नियोजनालय कार्यालय द्वारा दंतोपत ठेंगड़ी रोजगार मेला का आयोजन किया गया। उद्घाटन जिला नियोजनालय पदाधिकारी संतोष कुमार ने किया है। रोजगार मेले में विभिन्न नियोजकों द्वारा तिरानवे अभ्यर्थियों का चयन किया गया। वहीं अभ्यर्थियों को शॉर्ट लिस्ट भी किया गया है। मौके पर जिला नियोजनालय पदाधिकारी ने जिला नियोजनालय कार्यालय द्वारा दी जाने वाली सुविधाओं की जानकारी दी। साथ ही पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय नियोजन नीति का पालन करने का स्थानीय नियोजकों को निर्देश दिया है। बता दें, जिला नियोजन पदाधिकारी द्वारा बताया गया है कि आने वाले समय में जिला नियोजनालय कार्यालय द्वारा और भी रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। इस रोजगार मेले में 18 नियोजक शामिल हुए। दुमका में नकली शराब फैक्ट्री का भंडाफोड़। दुमका पुलिस ने नकली शराब बनाने वाले एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। पुलिस ने नकली शराब बनाने वाले फैक्ट्री में छापा मारकर कुल छह लोगों को गिरफ्तार किया है और भारी मात्रा में शराब भी जब्त किया है। जानकारी के मुताबिक यह शराब बिहार में खपाने की तैयारी थी। दुमका एसपी खेवा ने बताया है कि शनिवार शाम के सात बजे गुप्त सूचना मिली कि काठीकुंड थाना के पास घनघोर जंगल में गांव के पास मंगला देहरी के घर में कुछ लोग अवैध शराब बना रहे हैं। इस मामले की जांच करने के लिए पुलिस ने रात साढ़े आठ बजे गांव पहुंचकर चिन्हित घर के पास पहुंचे और देखा कि एक छोटी सफेद रंग की गाड़ी पुलिस को आता देख तेजी से भाग रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूले। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.